फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने जा रहे हैं panderm plus cream के बारे में, जो कि यूट्यूब पे I think so बहुत ज्यादा वीडियोस बन चुकी हैं और बहुत सारे लोग जो है यूज कर रहे हैं एज अ स्किन वाइटनिंग। और इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे इसके क्या इंग्रेडिएंट्स हैं और ये पर्टिकुलर किस चीज के लिए काम में आती है, क्या आप लोग को ये स्किन वाइटनिंग के लिए यूज करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा बोला जा रहा है इसको as a skin whitening use करने के बाद आप एकदम से काले से गोरे हो जाते हो, गोरे चिट्टे हो जाते हो, बिल्कुल एज अ कोरियन स्किन आपको मिल जाती है, स्पॉटलेस स्किन आप लोगों को मिल जाती है। सो, इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्ड मैं आप लोगों को इंफॉर्मेशन देने वाली हूँ इस प्रोडक्ट के रिलेटेड। सो, अगर आप लोग ये यूज कर रहे हो या करना चाहते हो तो ये वीडियो आप लोगों के लिए। और मैं आप लोगों को ये भी बोलूंगी कि अगर आप ये प्रोडक्ट यूज कर रहे हो या करना चाहते हो, ये वीडियो बहुत ज्यादा जरूरी है आप लोगों के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस प्रोडक्ट की रिलेटेड इंफॉर्मेशन को जानना। सो फ्रेंड्स, आप लोग ये वीडियो जो है एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए, नहीं तो आप कोई बहुत जरूरी वाली इंफॉर्मेशन जो है मिस आउट कर दोगे और जिसका साइड इफेक्ट आप लोग को हो सकता है। सो, आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो, मुझे पहली बार देख रहे हो या मुझे देखते रहते हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सो इस वीडियो पे सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा देना। नीचे एक रेड बटन दिख रहा होगा, वो क्लिक करके ग्रे कर दो और साथ में एक बेल आइकन है, वो क्लिक करके ऑल पे जरूर सिलेक्ट कर देना, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूं आप लोग को सबसे पहले मिल जाए और आप देख लो। मैं वीडियोस बनाती हूँ skin care, hair care and health related, so subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। Let's start our video. Hi friends, welcome back to my channel Indian Youtuber Anmol. Friends, हम लोग बात कर रहे हैं panderm plus cream के बारे में। ये एक कॉम्बिनेशन cream है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही डिफरेंट टाइप ऑफ या बहुत ही अलग अलग टाइप के जो स्किन इन्फेक्शन या स्किन डिजीजेस होते हैं उसके लिए यूज की जाती है फ्रेंड्स। जैसे कि स्वेलिंग हो गई, इचीनेस हो गई, आपके कोई बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो गया, उस पर ये यूज की जाती है फ्रेंड्स। बात करते हैं फ्रेंड्स इसके इंग्रेडिएंट्स की, क्योंकि इंग्रेडिएंट लिस्ट से ही आप लोग को थोड़ा पता चलेगा कि ये किसके लिए यूज की जाती है और क्या ये स्टेरॉयड है या नहीं है। काफी कुछ ना क्लियर हो जाता है जब आप इंग्रेडिएंट्स को जान लेते हो। सो इंग्रेडिएंट्स को हम थोड़ा डिटेल में बात करते हैं अब। फ्रेंड्स, ये जो panderm cream है ये फोर कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन से बनी है फ्रेंड्स। फर्स्ट जो इसके अंदर मेडिसिन डाली गई है वो है टर्बिनाफिन। फ्रेंड्स, ये जो इंग्रेडिएंट है ये है एंटी फंगल, जो कि रोकता है वो फंगी की ग्रोथ को बढ़ने से और साथ में प्रिवेंट करता है इसको कवरिंग से, ठीक है, वो कवर कर देता है ताकि दोबारा दोबारा से ना फंगी जो है आपको ना हो। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो इसके अंदर डाला गया है फ्रेंड्स वो है क्लोबेटासोल, ठीक है, ये एक स्टेरॉइड मेडिसिन है friends, this is completely steroid.
जो कि ये आपके प्रोडक्शन को रोकेगा, आपके कोलाजन को रोकेगा, आपकी कम्प्लीटली स्टेरॉयड है। I think so मुझे इससे ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। स्टेरॉयड चीज़ें डाली जाती हैं अगर जो मेडिसिन में स्किन इन्फेक्शन के लिए बनी होती है उसमें स्टेरॉयड डाले जाते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बिना जो है आपका स्किन डिजीज या एक होते हैं ना चिकत्ते से पड़ जाते हैं, ऐसे खारिश भी होती है, उसमें बम्प भी आ जाते हैं, सो, वो इन्फेक्शन पे भी स्टेरॉइड्स वगैरह डाले जाते हैं जो कि हम अपने फेस पे नहीं लगाते, हम अपने उस पर्टिकुलर एरिया को ट्रीट करते हैं और ये मेडिसिन होती हैं डॉक्टर द्वारा सजेस्टेड, ठीक है जी। अब बात करते हैं हम अपने इसके नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है इसके अंदर फ्रेंड्स ऑफ्लोरेसिन, ठीक है। I hope मैंने प्रोनाउंस सही किया हो, बट ये होता है फ्रेंड्स एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज इसके अंदर, या कह लो ये एंटीबायोटिक की तरह ही काम करता है जो कि आपके ग्रोथ को रोकता है, जो इन्फेक्शन हो गई, जो बैक्टीरिया हो गया है फ्रेंड्स, उसकी ग्रोथ को रोकेगा, साथ में वो ऑटोमेटिकली हील करेगा अपने आप को। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसके अंदर डाला गया है फ्रेंड्स ऑर्निडाजोल। फ्रेंड्स ये भी एक एंटीबायोटिक है जो कि आपके बैक्टीरियाज को और इन्फेक्शन को किल करता है और दोबारा दोबारा प्रिवेंट होने से वो बचाता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कि कब कब आप इसको यूज कर सकते हो। आप इसको सबसे पहले तो डॉक्टर के द्वारा ही सजेस्ट करने पे यूज करेंगे, पर्टिकुलर एरिया पे यूज करेंगे, फेस पे बिल्कुल यूज नहीं करेंगे, बॉडी के किसी पर्टिकुलर एरिया पे आप यूज कर सकते हो। अगर आप लोगों को है स्किन इन्फेक्शन या स्किन कोई डिजीजेस होगी, एलर्जी हो चुकी है, इन्फेक्शन हो चुका है, पर्टिकुलर उस एरिया पे जो है आप ये यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया है इंग्रेडिएंट लिस्ट से ही कि इसके अंदर डाला गया है स्टेरॉइड और उन्होंने बिल्कुल भी हाइड नहीं किया है। सो, ये ऑब्वियस ही चीज है फ्रेंड्स, जब भी आपको स्टेरॉइड बेस्ड cream use करोगे आपको within a seven days drastic results मिलेंगे। मतलब सीरियसली में टू टू थ्री टोन्स आपके लाइटन हो जाओगे आप, आपके डार्क स्पॉट्स भी कम हो जाएंगे बिल्कुल, और बिल्कुल फेयर स्किन हो जाएगी एंड साथ में जो है पूरा मतलब अच्छी हो जाएगी, बहुत स्किन आपको लगेगी बहुत ज्यादा ही अच्छी हो चुकी है। और आप अब ये बोलोगे ठीक है यार अच्छी तो हो जाएगी ना, तो मैं रेगुलर इसको यूज करती हूँ या करता हूँ, तो नहीं फ्रेंड्स, अगर आप इसको ज्यादा लंबे समय तक भी यूज करोगे आपकी स्किन स्पॉइल हो जाएगी हमेशा के लिए, आपके सेल्स जो हैं स्किन के वो डैमेज हो जाएंगे, वो दोबारा रिपेयर नहीं हो पाएंगे और साथ में आपका कोलाजन बनना जो है बंद हो जाएगा। और कोलाजन अगर बनना बंद हो गया तो आपको फाइन लाइंस, झुर्रियां की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, इवन एज से भी पहले स्टार्ट हो जाएगी। सेल्स की रीजनरेशन बंद हो जाएगी। रीजनरेशन होती है जब आपके पुराने सेल्स अगर डेड हो जाएं या टैन हो जाए तो न्यू सेल्स ऑटोमेटिक आते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं सेल्स की रीजनरेशन। मतलब खुद से अपने आप को रिपेयर कर रही है तो वो रिपेयर नहीं कर पाएगी, वो डैमेज हो जाएगी फ्रेंड्स। एंड बिलीव मी, स्टेरॉयड यूज करने वाले लोगों ने ही बोला है। स्टार्टिंग में हम लोग बहुत खुश थे, उसके बाद हमारी सारी जिंदगी खराब हो गई फ्रेंड्स, सारी जिंदगी। ठीक है, एक महीने के लिए गोरे हो भी जाओगे तो उसका करोगे भी क्या, मतलब वेस्ट है यार। किसी के लिए अगर गोरा बन रहे हो या सोसाइटी के लिए गोरा बन रहे हो तो प्लीज आप इन सारी चीजों के लिए मत बनो। आप जैसे हो वैसे ही अच्छे हो। आप नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज कर लो, आप पीलिंग यूज करो, A H A B H A use करो, कोजिक एसिड यूज करो आप अपने डे टू डे रूटीन में। बहुत सारे ऐसे स्किन केयर्स मैं लेकर आती हूँ, वीडियोज मेरी चैनल पे मिल जाएंगे, जिससे आप सेफली अपनी स्किन टोन बेटर कर सकते हो, कोलाजन को बूस्ट कर सकते हो, पिगमेंटेशन को रिमूव कर सकते हो, एक्ने को कंट्रोल कर सकते हो। बहुत सारे वेज हैं फ्रेंड्स, मैं आए दिन कुछ ना कुछ लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आपने अगर ये यूज कर लिया है, अब आपका ये क्वेश्चन आएगा, कमेंट भी आएगा, मुझे अक्सर आता है, हमने दीदी स्टेरॉइड यूज कर ली है, अब हम कैसे उस पर ओवरकम करें, मेरी स्किन कंप्लीटली स्पॉइल हो गई है। आपने यूज करना है मॉइस्चराइजर, जितना हो सके आपने अच्छे से अच्छा मॉइस्चराइजर यूज करना है जो कि बहुत ज्यादा आपको हाइड्रेशन दे, ठीक है। यही एक वे है, लॉन्ग टर्म लगेगा बट थोड़ा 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 करके आपको सुधार मिलने लगेगा, ठीक है जी। अब बात करते हैं, अगर आपने ये cream as a skin whitening के लिए यूज करनी स्टार्ट कर दी है फेस पर, तो आपको रिजल्ट्स क्या मिलने वाले हैं। आपका फेस कंप्लीटली एक तो स्पॉइल हो जाएगा, आपकी स्किन रेड हो जाएगी, स्वेलिंग हो सकती है, ईचिंग हो सकती है, और साथ के साथ ना आपकी जो ये स्किन होती है ना वो थिक होती है, जिसकी अच्छी हेल्दी होती है, पर आपकी जो है पतली होने लगेगी, इतनी पतली हो जाएगी कि ब्लू वेन्स जो होती है फेस की वो भी इवन दिखने लग सकती है। तो आपने क्या करना है, इससे रहना है बहुत बहुत दूर। सो फ्रेंड्स, इसका जो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगी, इन केस अगर आप लोगों को इन्फेक्शन है या आप डॉक्टर के रिकमेंड पे इसको यूज कर रहे हो और आप बाय करना चाहते हो तो ही मैं लिंक इस पे डाल रही हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Not for the skin whitening, face पे लगाने के लिए बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं हमें डॉक्टर ने रिकमेंड किया है, प्लीज लिंक डाल दीजिए, कुछ ऑफर ऑफर्स वगैरह देख लेते हैं, ठीक है। तो इसी पर्पज से मैं डाल रही हूँ, अदरवाइज मैं रिकमेंड आपको नहीं करती हूँ। So that's it for this video friends. I hope मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। अगर इस वीडियो के अंदर कुछ भी पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। और मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.